दोस्तों जय हिंद, स्वागत है मेरे channel defence and sports army में। तो फ्रेंड्स, आज की जो हमारी वीडियो है वो सीआरपीएफ में CONSTABLE, DAFTARI, पियून और फारेस्ट की जो वैकेंसी आई हुई थी, जैसे कि आपको पता है दोस्तों, CRPF CONSTABLE TRADESMAN की जो वैकेंसी थी 9000 पोस्ट, तो उसमें दोस्तों आप लोगों की जो आ, कुछ पोस्टें इंक्लूड करी गई थी बाद में पियून, फारेस्ट और DAFTARI में। तो इन तीनों ट्रेड के ऊपर दोस्तों काफ़ी कन्फ्यूजन है बच्चों का कि उन्हें पता नहीं है कि आखिरकार इस ट्रेड में होता क्या है। तो आज मैं आप लोग को इस वीडियो में पूरा बताऊंगा कि CRPF CONSTABLE जो DAFTARI की वैकेंसी है उसमें आपको क्या काम करना पड़ता है, JOB PROFILE कैसी होती है और इसमें जो TRADE TEST आपका होगा वो TRADE TEST आपका किस प्रकार से होगा और असल आपकी जो इसमें जो ड्यूटी होती है उस ड्यूटी में आपको क्या काम करना पड़ता है। तो वीडियो पूरा देखना दोस्तों। वीडियो में मैंने आपको पूरा इसमें TRADE TEST के साथ साथ आप लोगों का इसमें JOB PROFILE, PROMOTION, duty time, SALARY वगैरह जो भी है मैंने जहाँ तक हो सकता है मैंने इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करी है और आपको इसमें मैं पूरा बताऊंगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं यही कहूँगा, आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग चैनल को SUBSCRIBE करना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करना। सबसे पहले दोस्तों आपको बता दूं, आज हम जो हमारा जो आज ट्रेड का होगा वो सिर्फ DAFTARI ट्रेड का बताऊंगा। पियून और फारेस्ट का जो है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि एक साथ अगर आपको समझाऊंगा तो आपको समझ नहीं आएगा। तो अभी जो आप लोग जिससे थंबनेल देख रहे हो तो थंबनेल में सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों CRPF CONSTABLE DAFTARI। DAFTARI का मतलब क्या होता है दोस्तों, तो मैं बता देता हूँ पहले दोस्तों, जो DAFTARI होता है वो ऑफिशियल वर्क करने वाला आदमी को हम DAFTARI बोलते हैं, जो ऑफिस का सारा कागज़ पत्र का काम करता है, मोटी भाषा में अगर मैं बताऊँ तो। अब आपको मैं पूरा समझाता हूँ कि अस-, असल में DAFTARI का काम क्या होता है। तो DAFTARI का दोस्तों में काम होता है जो भी आपके सीआरपीएफ में जितने भी मिनिस्ट्रियल के ऑफिस होते हैं, ठीक है, मिनिस्ट्रियल ऑफिस मतलब आप लोगों के जितने भी यहाँ पे कागज़ पत्र वाले काम होते हैं, जहाँ भी आपका वेरिफिकेशन का, अप टू डेट का, कोई भी ऐसा काम जो कि आपका आ, एक हार्डवेयर काम हो, ठीक है। तो हार्डवेयर काम में DAFTARI का काम होता है। DAFTARI का काम होता है दोस्तों सारे जितने भी कागज़ है उनको मेंटेन करना, साथ ही साथ मेंटेन के साथ साथ आप लोग को उसे अपडेट करना टाइम टू टाइम, ठीक है। किस किस सिग्नेचर वहाँ चाहिए, कौन सी चीज़ आपको कौन सा कागज़ उसमें लगाना है, तो वो आपका काम होता है, वो आपका काम आपको करना होता है, ठीक है। जैसे कि आप लोग पिक्चर में देख रहे हो, ये DAFTARI है दोस्तों, जो जिनका काम सिर्फ ऑफिस में होता है, ऑफिस को छुड़ा के कहीं भी नहीं जाते, दिन भर इनका काम यहीं पे होता है, ऑफिस टाइम में ही इनको आना है और ऑफिस टाइम जैसे ख़त्म होगा तो इनको चले जाना है, ठीक। सेकंड फेज़ में आप लोग देख सकते हो जिसमें काफ़ी सारे बच्चे कह रहे थे सर DAFTARI को वर्दी मिलती है क्या, तो भाई आप लोग देख सकते हो DAFTARI को वर्दी इशू होती है। DAFTARI भी एक CONSTABLE रैंक का ही बंदा होता है, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है कि DAFTARI को रैंक नहीं मिलती, आपको इसमें वर्दी की ड्यूटी भी मिलेगी, कागज़ पत्र का जो भी काम जिनको आता है वो कर सकते हैं। साथ ही साथ जिन भाइयों को कंप्यूटर नॉलेज है, मैं बता देता हूँ, जिनको कंप्यूटर नॉलेज है वो DAFTARI में उनको कंप्यूटर का भी काम मिल सकता है, ठीक है। किसी भी चीज़ या फिर किसी भी चीज़ का प्रिंट आउट निकालना या कोई भी चीज़ को आपको अगर, अ, हार्डवेयर से सॉफ्ट कॉपी में चाहिए तो वो भी आपका काम द-, वो भी काम DAFTARI करता है, ठीक है। अब आ जाते हैं दोस्तों आगे की तरफ। यहाँ पे मैं बताता हूँ जो भी मेरे भाई TRADE TEST देने जाएंगे तो TRADE TEST में आपको यहाँ पे क्या पूछा जाएगा मैं ये बताता हूँ। TRADE TEST में आप देख सकते हो ये बुक बाइंडिंग की मशीन है, ठीक है। तो यूट्यूब में काफ़ी सारी वीडियोज़ हैं इसके ऊपर दफ्तरी की, लेकिन कहीं भी दोस्तों मैं TRADE TEST में किसी भी वीडियो में उल्टा सीधा बता दिया गया है, कुछ भी मतलब वीडियो बनाने के चक्कर में कुछ भी बताया है, ऐसा नहीं है दोस्तों। मैं बता देता हूँ दफ्तरी का जो काम होता है, मैं बताता हूँ। दफ्तरी का मेन काम होता है एनवेलप बनाना। जो भी आप लिफाफे वगैरह देखते हो वो लिफाफे तैयार दफ्तरी करता है। कभी भी सीआरपीएफ या फिर कोई भी ऐसी जो महकमा होती है सरकारी, वो कोई चीज़ें खरीदता नहीं है कभी भी, वो हमारे ऑफिस में बनती है, वो दफ्तर में बनता है, तो वो काम दफ्तरी करता है, ठीक है। तो बुक बाइंडिंग जितने आप ये देख रहे हो, जो बुक बाइंडिंग की मशीन हो रही है, जो बड़ी बड़ी फाइलें होती हैं उनको बाइंडिंग करना वो दफ्तरी का काम होता है। तो ये आपको मशीन में ये बनाना आना चाहिए और ट्रेड में आपके सामने ये मशीन रखी रहेगी, आपको इस मशीन के बारे में पूछा जाएगा, ठीक है। तो आप लोग ये देख लेना। साथ ही साथ मैं बताता हूँ जितनी भी फाइलें होती हैं, जितनी भी बड़ी बड़ी फाइलें होती हैं, कागज़ वाली फाइलें होती हैं, उनकी मेन डॉक्यूमेंट्स होते हैं, उनका मेंटेनेंस करना मतलब उनको टाइम टू टाइम जगह पे रख देना। कौन सा फाइल दोस्तों कब आपका काम लगेगा, वहाँ पे कौन आपके जो बड़े-बड़े अधिकारी होंगे उनकी फ़ाइलों को आपको ही संभाल के रखना होता है, द-, इनका काम दफ्तरी का होता है। तो ये भी इसके बारे में भी पूछा जा सकता है कि फ़ाइल को किस प्रकार से आप सजा सकते हो या फिर फ़ाइल को किस प्रकार से आप तैयार करते हो। उसके बाद दोस्तों आगे आते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो जो बॉक्स में जो जितनी भी फाइलें हैं उसको किस हिसाब से रखी जाती है तो कि आपको टाइम से मिल जाए, ठीक है। रखने की जो एक कला होती है वो एक दफ्तरी जानता है कि समय पे कागज़ कैसे मिलता है। ऐसे नहीं दोस्तों कुछ भी आपने घुमा फिरा के रख दिया और टाइम आने पे आपको कुछ मिल नहीं रहा, तो वो काम दफ्तरी का होता है। अब आते हैं दोस्तों मेन चीज़, यहाँ पे आपको जो लिफाफा है वो लिफाफा आपको बनाना आना चाहिए। तो काफ़ी सारे कैंडिडेट को मैं बताता हूँ, जो भी द, जिन्होंने दफ्तरी में अपना फॉर्म डाला है वो घर पे लिफाफे बनाने की तैयारी करें। दूसरी, आपको एप्लीकेशन लिखना आना चाहिए, ठीक है। एप्लीकेशन का लिखने का मतलब ये है कि दोस्तों आपको एप्लीकेशन का फॉर्मेट लिखना आना चाहिए कि एप्लीकेशन का कोई फॉर्मेट किस प्रकार से होता है, उसको कैसे शुरू करते हैं। और आपकी जो दोस्तों राइटिंग होगी, लिखावट, लिखावट आपकी बढ़िया होनी चाहिए। एक दफ्तरी का काम होता है दोस्तों, अगर आपकी लिखावट अच्छी है तो आप TRADE TEST में आपको कोई फेल नहीं कर सकता, ठीक है। तो जहाँ तक दोस्तों मैंने सोचा है आप लोग को वीडियो में बताने का, तो आप लोग देख सकते हो। साथ ही साथ जो भाई मेरे सीआरपीएफ की तैयारी कर रहे हैं इस बार, CONSTABLE, TRADESMAN, ड्राइवर, पायनियर, किसी भी ट्रेड का, तो वो सीआरपीएफ की बुक ले सकते हैं, जो कि चक्षु पब्लिकेशन की आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे चक्षु पब्लिकेशन की आप लोग बुक देख सकते हो, जो कि मार्केट में आ चुकी है। और इसका जो लिंक है इस बुक का वो मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला है, तो आप जाकर के बुक खरीद सकते हो। और बुक में दोस्तों पूरा रिटन एग्जाम का जो कि पैटर्न है आपको अच्छे से समझाया हुआ है, आप लोग देख सकते हो यहाँ पे। और नीचे की ओर आए तो दोस्तों प्रीवियस ईयर के भी क्वेश्चन इसमें ऐड किए हुए हैं। साथ ही साथ दोस्तों बुक में जो अदर, अगर आप बुक लेना चाहते हो तो अदर बुक में भी दोस्तों दो दो आप लोग को मिलेंगे, जो कि एक स्टडी गाइड है और आप लोग की एक जो है कि प्रैक्टिस सेट है। तो दो बुक यहाँ पे आपको मिल जाएगी सीआरपीएफ की। अगर आपको भी वर्दी चाहिए ऐसी सीआरपीएफ की तो जल्द से जल्द जा करके बुक खरीद सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में। और वीडियो कैसी लगी, जय हिंद।